आज दे मेन टॉपिक विच जिसनों से बोल दे हैं वाट इफ तो पाव कि जदों किसे टाइप किते हुए डाटे विच्जों किसे अननौन रिजल्ट नों फाइंड आउट करना होए जहां कोई अननौन कैलकुलेशन करनी होए उस टाइम ते असी वाट इफ दी वर्तों करते साब तो प büyला काटरीं थे टाटर टाइप तो बात वेटे सामनेब किसे डाटा टुल्स ना अधी एक गुरूप उप्शन दिखाई देगी ओ-टे विच सक्टाइब किसे लास्ट वारी ऊप्शन है जैश्क्ची वर्तिवस्ते दे सामने में किसे का मेंड्य किसे second is goal seek so आज जसी सरफ scenario manager आते goal seek दी ही गल कराँगे सब तो पहला जसी गल कर दे हाँ scenario manager दी scenario manager तो पाफ की उदारन दे तोड़ते जिमें तुसी अपनी sheet वी टेबल देख रहे हो किसे book store दी information है जिस विच अची गल कर दे हाँ कि वो book seller ने 100 books नो sell कर दा है एक book दा price उनने 75 rupees रख्या है so book seller plan कर दा है कि जे ओ 50% profit मन के चल ले ता 100 books दो पर उसनो किना profit होए जे ओ 60% profit मन के चल ले ता उसनो किना profit होएगा जे ओ 70% profit मन के अपनिया books नो sell कर दा है ता उसनो किना profit होएगा सो इस कम कर ले असी what if जो scenario manager नो use करांगे सो सबतों पहलना असी अपने percentage डिसाइड कर दे हैं जो असी decide करांगे असी d4 cell दोपर क्लिक कर दे हैं उस्तों बाद असी what if analyze तो scenario manager दोपर क्लिक कर दे हैं add button दे उपर क्लिक कर दे बाद सबतों पहला सानुप पुछा जानदा है scenario दा नाम कि तुसी अपने scenario दा की नाम रखना है उदारन दे तोड़ते असी रख दे हैं 50 percentage जान तुसी कोई भी नाम अपनी सहूलत दे कोडिंग रख सकते हो next option होंदी है cell changing cell ओवला cell जिदे विच असी value नूँ change करना है जान जिस value दे बहाव दे असी values नूँ calculate करना चौन दे हां उसे याल दा Adds टाइप करो अते OK बटनों ते क्लिक कर दे हो सानु पुछी जाएगी कि तुसी किन्नी value नूँ change करना चौन दे हां जिदो असी percentage दी गल कर दे हां असी 50 दी गाले किती 0.5 60 हुंदा तांसी 0.67 तो उसी OK बटन ते क्लिक करोगे टोड़ा एक scenario एड़ हो जेगा बट असी 2-3 करके देख दे हां next असी क्लिक कर दे हां add बटन दे उपर next 60% असी नाम देने हां sales आडव ही D4 ओके टे क्लिक कर दे हां value डिमांड किती जान दिया 0.6 एड़ बटन दे क्लिक कर दे हां तो नसी 70% जाए टी जो तुसी भी चांदे हो तुसी उदा नाम दे सकते हो sales आडव ही देगा हमेशा D4 ओके बटन दे क्लिक कर दे हां 0.7 असी तीन percentage लेंगा 50 percentage 60% and 70% सो असी ओके बटन दे क्लिक कर दे हां ओके बटन दे क्लिक कर दे हां तो बाद साठे को तीन सेनेरियोज साठी लेस्ट तो शो हो रहे हैं 50% 60, 70 अगर असी 50 दे क्लिक करके शो उपर क्लिक कर दे हां तो उसी देखो फिलाल साठा profit blank शो हो रहा है अगर असी 100 bucks नो 50% दा margin राके sale कर दे हां ता 100 bucks दा सनुना profit होएगा अगर असी 60% दा margin राके books नो sale कर दे हां ता 60 margin चेंज हो जावेगा अगर असी 70% दा margin राके आपनिया books नो sale कर दे हां साठा margin हो रहेगा 5,250 only तो एसी के असी future plan कर दे हां कि असी किन्ना margin लेना चौने हां किन्ने percent दे books नो sale कर दे हां अगर असी profit दी summary देखना चाने हां जा उसनो future ले save करके रखना चौने हां ता असी scenario manager dialogue box वीचों summary बटन उपर क्लिक कर दे हां result cell असी e9 select कीता है okay बटन उपर क्लिक कर दे हां ता तुसी त्याना देखोगे सड़ी workbook वीच एक नमी sheet add हो जावेगी जिस विच 70, 50 जा जो data भी तुसी जिनने भी percent दे तुसी लेक के future plan करना चान दे हो उसी detail वाड़े सामने आ जावेगी विद्यार्थियो next असी गल करन जा रहे हां goal seek function दी goal seek function तो पाप के जदो असी calculation दे विच कोई future goal decide करना होवे ता असी इस function दी वर्तों कर दे हां उदारन दे तोड़ते तुसी आपनी screen उते कुछ marks देख रहे हो विद्यार्थि दे 5 टेस्ट हो चुके हां जिनना विच टोटल उसने 206 marks प्रापत कीते हां सो विद्यार्थि दा target है 302 जादा marks प्रापत करने सो उसनू test नंबर 6 दे विच्चो किन्ने marks चाहिए हां कि उसने desired marks उसनू प्रापत हो जान सो इस कामले असी goal seek function दी मदद लेने हां data tab दे विच्चो वाट टिप्स से जाके असी goal seek दे उपर क्लिक कर दे हां साथे सामने का goal seek ना अंदा dialogue box दिखाए जिनता है सब्तों पहलना सानू पुछे जानता है कि ओवले set नू तुसी select करो जिस दी value नू chain करना चोल दे हो असी e18 cell दे उपर क्लिक कर दे हां next तुहानू किन्नी value चाहिदी है सानू चाहिदी है 300v student चौंद आएगी उस दे next total जड़े marks ने 300v हो जान by changing value केड़े cell दे भी हाव दुटे साधे marks 300v होन असी वो cell दे उपर क्लिक कर दे हां जो है e16 e16 पर क्लिक कर दे बाद असी ok बड़न दे क्लिक कर दे हां तुसी त्याना देखोगे कि जे student नू 300v marks चाहिदी हां ता उसनू test number 6 दे विक्चो 54 marks प्रापत करन दी रोड़ पवेगी so goal seek function दे राल असी कुछ हिद्दा दिया calculations कर सकते हां कुछ future planning कर सकते हां इस function उसी बोल दे हां goal seek function जो what takes दा ही एक पाट है